नमस्कार दोस्तों, Pahadi ayurvedic में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के सामने मरोड़ फली नाम का जड़ी बूटी लेकर आया हूँ। यह आयुर्वेद में बहुत ही फेमस जड़ी बूटी माना जाता है। आज इसी मरोड़ फली के फायदे के बारे में मैं आपको बताऊंगा, लेकिन फायदा जानने से पहले आप इस पेड़ को पहचान लीजिए कि यह पेड़ कैसा होता है। दोस्तों, यह मरोड़ फली का पेड़ जो है एक मध्यम आकार का होता है और बहुत सारे डालियां होते हैं जो कि आप देख रहे हैं, और पत्ते कुछ इस तरह से होते हैं, देख लीजिए, पहचान लीजिए। ये देखिए दोस्तों, इसे मरोड़ फली इसलिए कहते हैं क्योंकि इसके फली जो है मरोड़े हुए होते हैं, जैसे कोई रस्सी मरोड़ा हुआ रहता है उसी तरीके से यह मरोड़ा हुआ है, देख लीजिए, इसीलिए इसे मरोड़ फली कहते हैं। तो दोस्तों, यह एक ऐसा जड़ी बूटी है जो पेट के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। तो दोस्तों, अगर किसी के पेटों में दर्द होता हो तो मरोड़ फली का सूखा चूर्ण एक ग्राम और एक ग्राम काला नमक दोनों को मिलाकर सेवन करने से पेट का दर्द तुरंत तुरंत ठीक हो जाता है। इतना फायदेमंद होता है यह मरोड़ फली पेट दर्द के लिए। दोस्तों, जब मरोड़ फली कच्चा होता है तो इस तरह से हरा हरा होता है और जब सूख जाता है तो देखिए इस तरह से हो जाता है काला काला, देख लीजिए। दोस्तों, इस मरोड़ फली का सेवन पेचिश रोग में, दस्त रोग में भी किया जाता है, अतिसार रोग में भी किया जाता है। दोस्तों, अगर किसी का अपचन है, हमेशा पेट में एसिडिटी गैस बनता रहता है, तो इस मरोड़ फली को रात को एक गिलास पानी में भिगा कर रख दीजिए। करीबन तीन चार मरोड़ फली पानी में डालकर रात को रख दीजिए और सुबह उस पानी को आप पी जाइए। तीन चार दिन इस तरह से कीजिए, पेट के अंदर एसिडिटी गैस बनना बंद हो जाएगा। इतना फायदेमंद होता है दोस्तों यह मरोड़ की फली। दोस्तों, मरोड़ की फली तो फायदेमंद है ही, लेकिन इसके छाल भी बहुत फायदेमंद होता है। अगर किसी को प्रमेह बीमारी हो तो इसके छाल को निकाल कर उबाल कर इसका काढ़ा बनाकर पीने से प्रमेह रोग ठीक होता है। तो दोस्तों देख लीजिए, पहचान लीजिए, इस मरोड़ फली को सुखाकर चूरन बनाकर काला नमक मिलाकर किसी डब्बे में रख लीजिए। तीन ग्राम सुबह, तीन ग्राम शाम को सेवन करने से पेट की समस्त बीमारी दूर होता है। यह पेटों का रामबाण औषधि है। और दोस्तों, इस मरोड़ फली को आप शुगर रोग में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इस्तेमाल करने का तरीका क्या है वो मैं आपको बता दे रहा हूँ। इस मरोड़ फली का पाउडर करीबन तीन ग्राम लेना है और तीन ग्राम कबाब चीनी का पाउडर और एक ग्राम हल्दी और एक ग्राम सागर गोटा का पाउडर। सागर गोटा लता करंच को भी कहते हैं। सागर गोटा यानी लता करंच का पाउडर, जिसे कंजा भी कहा जाता है।
और कटकरंज भी कहा जाता है। तो उसके साथ इसे मिलाकर सेवन करने से शुगर में फ़ायदा पहुंचता है। दोस्तों, इस जड़ी बूटी को आप त्वचा रोग पे भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे मान लो किसी के चेहरे में फोड़े फुंसी हैं, दाने हैं तो आप इसके कच्चे कच्चे मरोड़ फली या फिर दुकान में आपको सूखे पाउडर भी मिलेंगे। तो आप दुकान से खरीद कर ले लीजिए और इसका पेस्ट बनाना है। पेस्ट बनाते समय आपको करीबन तीन ग्राम तक फिटकरी का चूरा डालना है, पाउडर डालना है और कम से कम पाँच एम तक नींबू का रस, यानी मरोड़ फली, नींबू का रस और फिटकरी का चूरा तीनों को घोंट कर पेस्ट बनाना है और उस पेस्ट को चेहरे पर लेप करना है। आधा घंटा तक छोड़ दीजिएगा तो चेहरे का फोड़े फुंसी और दाग धब्बे जो है खत्म होने लगेंगे कुछ दिनों के अंदर। इतना फ़ायदेमंद होता है दोस्तों चेहरा चमकाने के लिए और फोड़ा फुंसी को ठीक करने के लिए यह जड़ी बूटी। दोस्तों उल्टी रोकने के लिए भी आप मरोड़ फली का इस्तेमाल कर सकते हैं, उपयोग कर सकते हैं। करना आपको यह है कि इसके सूखे सूखे मरोड़ फली का चूरन पाउडर ले लीजिए करीबन तीन ग्राम और उसमें तीन ग्राम शहद मिलाकर चटा दीजिए तो उल्टी तुरंत तुरंत रुक जाएगी। इतना फ़ायदेमंद होता है उल्टी को रोकने के लिए या मरोड़ फली। तो दोस्तों, हर प्रकार के पेट रोग में आप इस मरोड़ फली का इस्तेमाल कर सकते हैं, उपयोग कर सकते हैं, खा सकते हैं, यह बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। करना क्या आपको है वो मैं आपको बता दे रहा हूँ, ध्यानपूर्वक सुन लीजिए। तो दोस्तों, इस तरह से सूखे सूखे मरोड़ फली को लेकर पीस कर पाउडर बना लीजिए और गाय के घी में भूज कर किसी डब्बे में काला नमक मिलाकर रख लीजिए और सुबह शाम सुबह शाम तीन तीन ग्राम सेवन कीजिए तो पेट के समस्त रोग इससे दूर होंगे। इतना फ़ायदेमंद होता है दोस्तों या पेटों के लिए मरोड़ फली। अब पेट रोग में बहुत सारे पेट रोग होते हैं, जैसे दस्त का लगना, आंव का गिरना, पेचिश, अफरा रोग, जलांधर रोग, तो इस तरह से बहुत सारे पेट के रोग है, अतिसार रोग, तो सभी रोगों में आप इसका उपयोग कर सकते हैं। यह पेट रोगों के लिए एक रामबाण औषधि है। और हाँ दोस्तों, पीलिया रोग में भी आप इसके हरे हरे फल का इस्तेमाल कर सकते हैं, पी सकते हैं। पीलिया रोग में भी यह बहुत फायदेमंद है। तो देख लीजिए, इस तरह से हरे हरे जो फली दिख रहे हैं, ये फली, इसको सुबह सुबह खाली पेट पीना है, पत्थर सिल पीस कर तीस एम एल जूस निकालना है, रस बनाना है और सुबह सुबह खाली पेट पीने से पीलिया रोग ठीक होता है। और आंतों के अंदर जख्म हो, घाव हो, उसे भी ठीक करता है। लीवर में सूजन हो, उसे भी ठीक करता है। किडनी के अंदर सूजन हो, उसे भी यह ठीक करता है। तो देख लीजिए, पहचान लीजिए दोस्तों, यह बहुत ही अच्छा जड़ी बूटी है। आप इसका इस्तेमाल कीजिए, आपको हर एक आयुर्वेदिक स्टोर मिल जाएगा। तो चलो दोस्तों, आज की महत्वपूर्ण जानकारी हम यही समाप्त करते हैं। अगर हमारी जानकारी फ़ायदेमंद हो, लाभदायक हो, तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार दोस्तों, Pahadi ayurvedic.